हेलो दोस्तों, Civil Knowledge Point में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं इस थ्री मॉडल को डिस्कस करने वाला हूं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। आज मैं एक सिंपल सा घर का डिज़ाइन लेकर आया हूं। आज का वीडियो दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, सो वीडियो को प्लीज लास्ट तक देखिए। मैं इसमें आपको सभी चीज डिटेल्स में बात करूंगा। दोस्तों, इस प्लान को समझने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। मैं ए टू जेड डिस्कस करूंगा। इस घर के सामने में आपको एक फ्री स्पेस दिया गया है, जहां पे आप गार्डनिंग कर सकते हैं या पार्किंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे आपको free space 12 feet into thirty five feet में रखा गया है। ये आपका फ्रंट एलिवेशन हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं इस रूम में जाने के लिए यहाँ से थ्री स्टेप में ऊपर की तरफ आप जाएंगे तो इस रूम में आपको इस मेन डोर से एंट्री मिलता है। इसके जस्ट बगल में देख सकते हैं यहाँ पे एक खूबसूरत खूब सुंदर सा यहाँ पे एक विंडोज का डिज़ाइन किया गया है। इसके जस्ट बगल में भी एक और विंडोज का डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। विंडोज के ऊपर देख सकते हैं एक खूबसूरत छज्जा का डिज़ाइन किया गया है जो इस तरह से दिखने में लगेगा। तो ये आपका साइड व्यू हो जाता है। देख सकते हैं साइड व्यू में एक यहाँ पे एक विंडोज का डिज़ाइन किया गया, एक, एक छोटा सा विंडोज यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसके बैक साइड में भी आपको दो दो विंडोज मिल जाता है। यहाँ पे वॉशरूम में लाइट्स के लिए यहाँ पे वेंटिलेशन का डिज़ाइन किया गया है। सेम देख सकते हैं इधर भी आपको दो विंडोज देखने को मिल जाता है। दोस्तों, यह प्लान एक सब्सक्राइबर ने हमें रिक्वेस्ट किया था, उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस प्लान को डिजाइन किया हूँ। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आप अंदर की तरफ। दोस्तों आप देख रहे हैं civil knowledge point YouTube channel. यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाला हर नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों आप हमारे चैनल पर इसी तरह का डिफरेंट डिफरेंट प्लॉट साइज का घर का नक्शा, बिल्डिंग, कमर्शियल बिल्डिंग का नक्शा आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों आप अंदर चलते हैं। दोस्तों इस मेन डोर से जैसे ही आप आगे की तरफ बढ़ेंगे दोस्तों तो देख सकते हैं यहाँ पे एक डाइनिंग हॉल में आपका एंट्री मिलता है। सबसे पहले आपका इस हॉल में एंट्री होता है। इस हॉल का साइज की बात करें तो 15 feet into six feet six inch का रहने वाला है। इसके जस्ट बगल में देख सकते हैं, इस हॉल के जस्ट लेफ्ट साइड में देख सकते हैं किचन का डिज़ाइन किया गया है, जिसका size six feet six inch into seven feet six inch का रहने वाला है। दोस्तों इस किचन में प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए एक विंडोज का डिज़ाइन किया। किचन में आपको फ्रंट में भी आपको साइड में भी विंडोज का डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। इस हॉल से आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एक और राइट साइड में एक स्टोर रूम का डिज़ाइन किया गया है, जिसका size nine feet six inch into six feet six inch रहने वाला है। इसमें भी आपको देख सकते हैं साइड में एक विंडोज का डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसका कलर कॉम्बिनेशन भी काफी अट्रैक्टिव होने वाला देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस हॉल से आगे बढ़ेंगे दोस्तों, सबसे पहले आपको एक लॉबी में एंट्री होता है, जिसका size six feet eight feet six inch into three feet six inch रहने वाला है। इस लॉबी से आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे एक डोर दिया गया है। इस डोर से आप आगे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पे एक बेडरूम देखने को मिल जाता है। इस बेडरूम में आपका एंट्री होता है, जिसका size twelve feet into ten feet रहने वाला है। दोस्तों इसमें भी प्रॉपर लाइटिंग के लिए यहाँ पे दो दो विंडोज दिया गया है दोनों साइड से। देख सकते हैं इस लॉबी के जस्ट फ्रंट में यहाँ पे लेट प्लस बाथ देखने को मिल जाता है, जो कि eight feet six inch into six feet कराने वाला है।
दोस्तों, यह कॉमन लेट बाथ है, दोनों बेडरूम के लिए है। इस लॉबी के जस्ट राइट साइड में भी देख सकते हैं एक और बेडरूम देखने को मिल जाता है, जिसका size 12 feet into ten feet का डिज़ाइन किया गया है। इसमें भी आपको दो विंडोज का डिज़ाइन किया गया है। दोस्तों, इसमें बेड लगाने के बाद भी काफी वॉक थ्रू के लिए काफी सफिशियंट स्पेस बच जाता है। दोस्तों, इसका कलर कॉम्बिनेशन भी देख देख सकते हैं, इस तरह का होने वाला है। इसमें एक टॉयलेट में आपको वेंटिलेशन का डिज़ाइन किया गया है। दोस्तों, ये आपका थ्री प्लान हो जाता है। दोस्तों, ये आज का वीडियो है, फिर मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद, जय भारत।